दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आप ही के चैनल Usha Ki Kiran में। दोस्तों आज हम आपको Tata Motors की एक शानदार School Bus के बारे में जानकारी देंगे और इस वीडियो के अंदर दोस्तों हम काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन कवर करने की कोशिश करेंगे। इस वीडियो को हम बना रहे हैं श्याम टाटा कमर्शियल इंदौर से, जहां पर आपको ये बस जो है मिलेगी देखने के लिए। अगर दोस्तों मार्को पोलो School Bus के फ्रंट लुक की बात करें तो आप देखेंगे टाटा का बड़ा लोगो है, काफ़ी स्टाइलिश। आपको यहाँ पर चार चार हेडलाइट दिए गए हैं टर्न इंडिकेटर के साथ में, जिससे कि आपकी विजिबिलिटी नाइट के समय में काफ़ी शानदार बनी रहती है। आगे आपको बड़ा लोगो है, रिफ्लेक्टर है, जिससे कि विजिबिलिटी के साथ साथ आपकी सेफ्टी भी इनहेंस होती है। ड्राइवर को गाड़ी चलाने के लिए काफ़ी चौड़ी और बड़ी जो है इसके अंदर विंडशील्ड प्रोवाइड की गई है, जिससे कि ड्राइवर को गाड़ी चलाते समय किसी भी प्रकार की कोई समस्या नहीं होती है। इसी को क्लीन करने के लिए आपको यहाँ पर काफ़ी बड़े जो है वाइपर दिए गए हैं, जिससे कि ये विंडशील्ड जो है ईजिली क्लीन हो जाती है। आप देखेंगे दोस्तों यहाँ पर आपको इसके अंदर रियर साइड व्यू मिरर दिए गए हैं, प्रॉक्सिमिटी मिरर दिया गया है, जिससे कि ड्राइवर को गाड़ी चलाना काफ़ी आनंदमय और काफ़ी कंफर्टेबल हो जाता है। तो साइड से अगर हम देखते हैं दोस्तों तो गाड़ी के अंदर आप देखेंगे काफ़ी स्टाइलिश जो है इसके अंदर साइड पोर्शन और फ्रंट पोर्शन देखने के लिए मिलता है। स्कूल बसें जो है दोस्तों येलो कलर की आती है, तो फिलहाल ये गाड़ी भी हमें यहाँ पर जो है येलो कलर की दिखाई दे रही है। बच्चों की सेफ्टी के लिए दोस्तों आप देख सकते हैं विंडो के ऊपर जो है गार्ड रेल्स वगैरह दिए गए, जिससे कि बच्चे जो है हाथ वगैरह आसानी से नहीं निकाल पाए। साथ ही दोस्तों राइट हैंड साइड में आप देख रहे हैं यहाँ पर आपको इमरजेंसी एग्जिट दिए गए हैं दो दो। पीछे की साइड में आपको इमरजेंसी एग्जिट मिलेगा और यहाँ पर आपको बड़ा ग्लास दिया गया है, जिससे कि यहाँ से भी इमरजेंसी में एग्जिट आसानी से किया जा सके। और सेमी इलिप्टिकल सस्पेंशंस दिए गए हैं आगे और पीछे। आगे की साइड में यहाँ पर आपको एंटी रोल बार जैसी सुविधा भी दी गई है, जो कि आपके कंफर्ट को काफ़ी शानदार बना देती है। साथ ही दोस्तों हाइड्रोलिक शॉक एब्जॉर्बर्स मिलते हैं गाड़ी के अंदर। ड्राइवर को ऊपर चढ़ने के लिए यहाँ पर जो है दो दो फुट स्टेप दिए गए हैं। साइड में भी आपको टर्न इंडिकेटर वगैरह मिलेंगे, जिससे कि आपकी सेफ्टी काफ़ी इनहेंस रहती है नाइट के समय में। ड्राइवर को ऊपर चढ़ने के लिए यहाँ पर दो दो फुट स्टेप मिलेंगे। और ड्राइवर साइड का एरिया अगर हम देखते हैं दोस्तों तो काफ़ी अच्छी आपको जो है गाड़ी के अंदर स्पेस दी गई है, जिससे कि गाड़ी जो है इजीली हमारे ड्राइवर भाई चला पाते हैं। एबीसी का पेडल मूव करने के लिए आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा खासा लेग स्पेस है। और ड्राइवर की जो सीट है इसको आप आगे पीछे और रिक्लाइन भी एडजस्ट कर सकते हैं। फैब्रिक अपहोल्स्ट्री के साथ में आपको जो है ये सीट्स मिल जाती हैं। यहाँ पर ऊपर की साइड में आप देखते हैं तो आपको हेडर्स वगैरह दिया गया है, जो कि आपकी सिर और गर्दन को काफ़ी कंफर्टेबल बनाए रखता है। वहीं दोस्तों अगर हम दूसरी साइड से देखें, यानी कि लेफ्ट हैंड साइड से अगर हम देखते हैं तो आप देखेंगे यहाँ पर आपको दो दो एंट्री मिलती है, यानी कि एक आपको एंट्री मिलेगी और पीछे की साइड में आपको एग्जिट करने के लिए प्रावधान दिया गया है, यानी कि आपको दो दो डोर जो है गाड़ी के अंदर दिए गए, जिससे कि हमारे बच्चे आसानी से एंट्री ले पाएँ और पीछे की साइड से आसानी से उतर पाए। पीछे से अगर दोस्तों मैं आपको गाड़ी दिखा पा रहा हूँ तो आप देखेंगे पीछे भी आपको काफ़ी बड़ा जो है इसके अंदर इमरजेंसी एग्जिट दिया है, जो कि इमरजेंसी के समय में काफ़ी सहायक होता है गाड़ी से एग्जिट होने में। तो दोस्तों अब हम चलते हैं गाड़ी के अंदर और अंदर के फीचर्स भी आपको दिखा देते हैं। तो दोस्तों अगर आप सबसे पहले यहाँ पर देखते हैं कि इसका जो डोर है ये काफ़ी शानदार है, जो कि बच्चे जब ऊपर चढ़ जाते हैं तो इसको अंदर से कुछ इस तरह से जो है यहाँ से इसको बंद किया जा पाता है। तो एंट्री की अगर हम बात करें तो सबसे पहले आप देखते हैं नीचे की साइड में आपको जो इसकी फ्लोरिंग मिल रही है वो काफ़ी अच्छी मिल रही है, यानी कि नॉन स्किड आपको जो है गाड़ी के अंदर फ्लोरिंग दी जाती है।
सीट्स के नीचे की साइड में आप देखते हैं तो यहाँ पर आपको बच्चों के बैग वगैरह रखने के लिए भी स्पेस दिया गया है, जिससे कि बच्चे हमारे बैग रख सकें और गाड़ी के अंदर कोई भी हौच पौच नहीं हो। ड्राइवर के पीछे की साइड में आपको फायर एक्सटिंग्विशर है, हैमर है, ग्लास ब्रेक करने के लिए सारी सुविधाएं दी गई हैं। ऊपर आपको जो है इसका फर्स्ट एड बॉक्स है, ड्राइवर के लिए फ़ैन है, इस तरह की सुविधाएँ जो है यहाँ पर प्रोवाइड की गई हैं। ड्राइवर को काफ़ी अच्छी तरह से गाड़ी चलाने के लिए यहाँ पर सारा का सारा व्यू मिलता रहे तो आप देखेंगे यहाँ पर काफ़ी बड़ी विंडशील्ड है और काफ़ी बड़ा I R V M है, जिससे कि बच्चे बच्चे जब बैठे रहे गाड़ी के अंदर तो ड्राइवर यहीं से निगाह बनाए रख पाता है। ऊपर की साइड में आपको फायर डिटेक्ट अलार्म है, लाइट है और यहाँ पर आपको तमाम सारे कंट्रोल स्विचेज जो है ड्राइवर के अप्रोच में प्रोवाइड किए गए हैं। स्टीयरिंग काफ़ी शानदार है, पावर स्टीयरिंग मिलता है आपको गाड़ी के अंदर, जो कि आपको अच्छी खासी कंफर्टेबल राइड देता है। और डैशबोर्ड के ऊपर आप देख रहे हैं आपको तमाम सारे बटन्स जो है मिल जाते हैं देखने के लिए, जिससे कि आप गाड़ी को यहाँ पर बखूबी ऑपरेट कर पाते हैं। फाइव स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन का छोटा सा गियर शिफ्ट लीवर है। ये आपका बोनट है जिसके अंदर आप जो है यहाँ पर इंजन की कभी जांच पड़ताल करनी है तो आप इजीली कर सकते हैं। वाटर बॉटल होल्डर है और भी छोटा मोटा सामान रखने के लिए आपको यहाँ पर काफ़ी अच्छा खासा स्पेस दिया गया है। ड्राइवर के फ़ोन को रखने के लिए भी यहाँ पर समुचित व्यवस्था की गई है। इस साइड में आपको इमरजेंसी बटन दिया गया है, जिससे कि कभी ज़रूरत पड़ती है तो आप इमरजेंसी बटन प्रेस करके हेल्प वगैरह यहाँ पर ले पाते हैं। ड्राइवर के पास में अगर हम देखते हैं इस साइड में तो यहाँ पर भी आपको काफ़ी चौड़ी सीट दी गई है, जिससे कि यहाँ पर को पायलट यानी कि दो लोग यहाँ पर आसानी से बैठ सकते हैं। साथ ही दोस्तों आप देखेंगे यहाँ पर भी आपको एक बड़ा जो है इसके अंदर फायर एक्सटिंग्विशर दिया गया है, जो कि आपकी सेफ्टी के लिए यहाँ पर जो है काफ़ी हद तक ये सारी की सारी चीज़ें कंपनी के द्वारा यहाँ पर प्रोवाइड की गई हैं। अब दोस्तों हम बात करते हैं गाड़ी के पीछे की, तो यहाँ पर आप देखेंगे तीन बाई दो यानी कि तीन और दो, यानी कि एक साइड में तीन और एक साइड में दो, यानी कि तीन बाई दो की जो है सिटिंग अरेंजमेंट आपको यहाँ पर बच्चों का देखने के लिए मिलता है। बच्चों का सामान वगैरह रखने के लिए भी ऊपर भी स्पेस दिया गया है, यहाँ पर भी आप अपने बैग्स वगैरह रख सकते हैं। हर सीट के पास में आपको हेल्प का बटन दिया गया है, जिससे कि बच्चों को कभी ज़रूरत पड़े तो इजीली जो है वो हेल्प बटन को प्रेस करके ड्राइवर तक अपनी इन्फॉर्मेशन पहुँचा सकें। ये आपको सेफ्टी एल आर बेल्ट वगैरह है, यहाँ पर पीछे की साइड में आपको इमरजेंसी एग्जिट है। यहीं पर आपका जो है पीछे की साइड में एक और फायर फायर एक्सटिंग्विशर गाड़ी के अंदर प्रोवाइड किया गया है। साथ ही दोस्तों आप देख रहे हैं हर सीट के पास में पीछे की साइड में आपको हर बच्चे के लिए यहाँ पर ग्रैब हैंडल वगैरह दिए गए हैं, जिससे कि बच्चे हमारे समुचित रूप से जो है गाड़ी के अंदर बैठ करके अपनी यात्रा को कंप्लीट कर पाते हैं। तो दोस्तों इस गाड़ी का वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों में शेयर करें। तमाम सारी इन्फॉर्मेशंस मैं आपको ऑन स्क्रीन भी दे दूंगा, जैसे कि इंजन के रिगार्डिंग है या प्राइसिंग के रिगार्डिंग। और फिलहाल दोस्तों गाड़ियों के ऊपर काफ़ी अच्छे खासे ऑफर चल रहे हैं, जिसके लिए आप जो है श्याम टाटा कमर्शियल इंदौर में संपर्क करें गाड़ियों की खरीद फरोख्त के लिए। तो फिर मिलेंगे किसी अन्य वीडियो के अंदर, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।